गाइज़ आज की इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि जो मेरे साथ हुआ है वो आप लोगों के भी साथ हो। मेरा फ़ोन भी हैक हो गया था carrom pool की वजह से,
ये क्या बात ये क्या बात करता है यार?
तो आप लोग ने वीडियो को ध्यान से देखना है। तकरीबन एक हफ़्ता पहले मैंने अपने फ़ोन को किया था रीसेट, क्योंकि नॉर्मली मैं चार छः महीने के बाद जो है फ़ोन को रीसेट करता रहता हूँ ताकि फ़ोन क्लीन रहे और हैंग वगैरह का भी कोई प्रॉब्लम ना हो। और शायद मैंने अपनी किसी वीडियो के अंदर भी आप लोगों को बताया था कि भाई मेरे पास जो carrom pool के अंदर टाइम जंप करने के लिए जो टूल्स यूज़ होते हैं, जैसे कि एटेक्स सैंडबॉक्स हो गया या गेम गार्डियन, वो वर्क नहीं कर रहे थे, इसलिए मैं इसके ऊपर वीडियोज़ भी काफ़ी टाइम से अपलोड नहीं कर रहा था, ठीक है। तो उसके बाद गाइज़ मैंने क्या किया, फ़ोन को किया रीसेट,
अच्छा।
और रीसेट करने के बाद दोबारा फ़ोन को पूरा सेटअप किया। सेटअप करने के बाद मैंने जो है ना रात को जब मैं गेम खेल रहा था रात के टाइम, तो मेरे फ़ोन की स्क्रीन ब्लैक हो गई। तो मैंने फ़ोन को दोबारा से ऑन किया और मैं दोबारा से गेम में चला गया कि शायद जल्दी से मेरा गेम कनेक्ट हो जाए। मुझे लगा ये कोई हार्डवेयर का इशू हो सकता है, और दो मिनट तकरीबन फ़ोन चला, दोबारा से स्क्रीन ब्लैक हो गई। फ़ोन स्विच ऑफ नहीं होता था, ये बात आपने याद रखनी है। फ़ोन दोबारा से ऑन हो जाता था, स्क्रीन ब्लैक होती थी और फ़ोन दोबारा से ऑन हो जाता था, मतलब बार बार ऐसा हो जा रहा था दो दो मिनट के बाद।
अरे कहना क्या चाहते हो?
तो मुझे लगा यार इसका कोई हार्डवेयर का इशू हो गया है, तो मैंने क्या किया कि इसको फ़ोन को मतलब स्विच ऑफ करके पूरा रख दिया। मैंने कहा सुबह जाकर मैं मार्केट में दिखाऊंगा इसको क्या मसला है, ठीक है। अच्छा गाइज़, अगले दिन जब सुबह को मैं उठा और जैसे ही मैंने फ़ोन को उठाया तो फ़ोन गर्म हुआ पड़ा था। तो अचानक से मुझे एक चीज़ याद आई, हालांकि हम तो इस चीज़ को जल्दी में पकड़ लेते हैं भाई, हमारा तो ये काम है, हमने मूवीज़ वगैरह इंटरनेट पर ये चीज़ें देखी हुई हैं कि अगर आपका फ़ोन स्विच ऑफ हुआ पड़ा है और फिर भी आपका फ़ोन गर्म हो रहा है तो भाई फिर गड़बड़ है, या तो आपका कोई सॉफ्टवेयर वगैरह चल रहा है, या आपका फ़ोन ट्रेस हो रहा है, या आपका फ़ोन हैक हो चुका है, इस तरीके का कोई भी सीन है। तो मुझे तो ये चीज़ समझ में आ गई कि फ़ोन के साथ गड़बड़ है। मैं गया डायरेक्ट सॉफ्टवेयर वाले के पास, क्योंकि मुझे समझ आ गया कि ये हार्डवेयर का काम नहीं, ये सॉफ्टवेयर का काम है। तो जैसे ही उसको मैंने दिया कि भाई देखो यार चेक करो, तो उसने बताया कि भाई आपके फ़ोन के अंदर भाई दर्जन के हिसाब से वायरसेस वगैरह पड़े हुए हैं। अब सोचने वाली बात है, मेरे फ़ोन में वायरस आए कहाँ से आखिर? गाइस वायरस आए थे कल, यानी कि एक दिन पहले मैंने रीसेट करने के बाद और फ़ोन हैक होने से एक दिन पहले बीच में मैंने इंस्टॉल किए थे एटेक सैंडबॉक्स का मोड एपीके, गेम गार्डियन का मोड एपीके, मल्टीपल अकाउंट्स का मोड एपीके, carrom pool का बैकअप लेने के लिए और टाइम जंप वगैरह करने के लिए सारे ऐप्स मैंने इंस्टॉल किए थे। और इन्हीं की वजह से जो है ना सारे के सारे वायरस वगैरह जो है वो आ चुके थे मेरे फ़ोन में।
ये बिक गई है गवर्नमेंट, अब गवर्नमेंट में कुछ नहीं है।
फिर गाइस मैंने उस बंदे से बात की कि भाई आप ये जितने भी वायरस वगैरह आ चुके हैं फ़ोन के अंदर आप इनको डिलीट कर सकते हैं। तो उसने कहा भाई हम इतने सारे वायरसेस वगैरह को डिलीट नहीं कर सकते, इसका सिर्फ एक ही इलाज है कि आपके फ़ोन को सॉफ्टवेयर करना पड़ेगा और पूरा रीसेट हो जाएगा और आप कुछ भी डेटा वगैरह आपका रिकवर नहीं हो पाएगा। तो मैंने उसको कहा भाई आप इसको सॉफ्टवेयर कर दें, वायरस वगैरह चले जाएंगे, क्योंकि मुझे मेन टेंशन थी कि भाई carrom pool के अंदर सॉरी फ़ोन के अंदर जो है ना मेरे फेसबुक के, अकाउंट्स और बैंक अकाउंट्स, इसके अलावा मेरे यूट्यूब चैनल्स, ये सारा कुछ मेरा इसी फ़ोन के अंदर लॉगिन था। मुझे डर था कि भाई ये कहीं पर वो हैकर के पास ना चले जाएं या इस तरीके का कोई भी सीन ना हो जाए, अगर ये लीक वगैरह हो गए तो भाई फिर हम तो किसी काम के नहीं रहेंगे। अब जहाँ तक बात है डेटा की, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं जब भी अपना फ़ोन रीसेट करता हूँ ना चार छः महीने के बाद, तो मेरे पास एक एसडी कार्ड पड़ा हुआ है, मैं सारा फ़ोन का डेटा कॉपी करके उसमें डाल देता हूँ, ट्रांसफ़र कर लेता हूँ और फ़ोन रीसेट करने के बाद सेम डेटा मैं कॉपी करके अपने फ़ोन में डाल देता हूँ और वो सेम डेटा मेरे पास बैकअप में पड़ा होता है एसडी कार्ड में।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
कल को अगर फ़ोन ख़राब होता है, चोरी हो जाता है, गुम हो जाता है, तो मेरे पास मेरा डेटा जो है वो कम से कम सेफ पड़ा होना चाहिए, क्योंकि डेटा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ़ोन से।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो इसीलिए भाई मेरा डेटा तो मेरे पास सिक्योर रह गया, लेकिन अगर आप ये गलती कर रहे हैं तो भाई आपने ध्यान रखना है इस बात का कि इस तरीके का कोई भी ऐप वगैरह मोड एपीके जो है ना आपने अपने फ़ोन में इंस्टॉल नहीं करना। अगर आपके फ़ोन में भी आपके accounts, gaming accounts, bank accounts, Facebook accounts, YouTube के चैनल्स वगैरह पड़े हुए हैं, भाई मैं तो इस बात का शुक्र अदा करता हूँ, एक ही अच्छी चीज़ हुई है कि हमारा कोई अकाउंट वगैरह हैक नहीं हुआ। अगर यूट्यूब चैनल हैक हो जाता तो भाई हम जैसों की हेल्प कौन करता है यार। चढ़े बड़े बड़े यूट्यूबर्स होते हैं उनके तो अकाउंट्स वगैरह वापस भी आ जाते हैं, लेकिन हमारा अकाउंट कहाँ से वापस आता है? आप खुद ही इससे अंदाज़ा लगाएं। हम आप जैसे जो लोग होते हैं ना, ये नॉर्मल लोगों का अकाउंट कभी भी वापस नहीं मिलता।
बात तो सही है।
बाकी आई होप गाइज, मैं उम्मीद करता हूँ यार मेरी इस गलती से मैंने तो सबक सीख लिया है, आप लोग भी इससे कुछ सीखेंगे। मैंने तो इन ऐप्स को दोबारा अपनी ज़िंदगी में अपने फ़ोन में इंस्टॉल नहीं करना, ठीक है ना। हालांकि आप लोग नोट कर रहे होंगे कि गेम के अंदर इवेंट्स वगैरह भी आए हुए हैं, लेकिन मैं पिछले काफ़ी टाइम से टाइम जंप के ऊपर वीडियोस अपलोड नहीं कर रहा। बाकी तो आप लोगों की मर्ज़ी है, जो आप लोग सही समझें वो आप कर सकते हैं। बाकी आई होप वीडियो अगर आप लोग को पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। हम लोग मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।
नंबर क्या है आपका?
पाँच। गाल पे दूं?